Corona महामारी की वजह से पूरे देश के साथ खेत मजदूरों के व्यवसाय पर भी बुरा प्रभाव पड़ा है। भिवापुर तहसील के सोयाबीन की फसल का सीजन शुरू हो गया। जिला बंदी और corona का संक्रमण ग्रामीण इलाकों में बड़ी तेजी से बढ़ने से मजदूरों को भी भारी कमी महसूस हो रही है। इस वजह से सोयाबीन की फसल को बारिश से बचाकर जल्द ही कटाई करने की योजना में किसान हार्वेस्टर कटाई करना पसंद कर रहे हैं।
इक्कीसवें शतक में विज्ञान ने बड़ी सफलता हासिल की है। हर दिन नए टेक्नोलॉजी के साथ तैयार होने वाले यंत्रों ने मानव जीवन को करीब से छुआ है। जो काम सिर्फ इंसान ही कर सकता है, इसी सोच को टेक्नोलॉजी ने गलत साबित किया। कृषि प्रधान भारत में कृषि यह मुख्य व्यवसाय है। एक दशक पहले खेती के सभी कामों के लिए बैलगाड़ी एकमात्र साधन था, पर अब उसकी जगह टेक्नोलॉजी की यंत्रों ने ली है। अभी कटाई, बुआई, थ्रेशिंग जैसे कामों के लिए हार्वेस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। हार्वेस्टर के इस्तेमाल से सोयाबीन फसल की कटाई, बंधन और थ्रेसिंग की प्रक्रिया आसान हो जाती है। खासकर खरीफ फसल की बुआई और बारिश की संभावना के कारण फसल खराब न हो, इसलिए हार्वेस्टर का इस्तेमाल करना जरूरी हो गया है। इसलिए किसान द्वारा हार्वेस्टर का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। कृषि क्षेत्र में यंत्रों के आने से खेती के काम करना आसान हो गया है। इस कारण नए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने की तरफ किसानों की प्रवृत्ति बढ़ गई है। भिवापुर तहसील में बड़े पैमाने पर सोयाबीन की फसल लेने के साथ किसानों द्वारा हार्वेस्टर का इस्तेमाल बढ़ गया है। INBCN news के लिए भिवापुर से राम वाघमारे की रिपोर्ट।